Current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 26 अगस्त तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से करंट अफेयर्स फंडा ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें आपको करंट अफेयर्स के साथ साथ स्ट्रेटेजी के भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी करंट अफेयर्स फंडा ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। हमारे PDF कोर्स से संबंधित यदि आपका कोई भी डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। External Affairs Minister S Jaishankar has unveiled the bust of Mahatma Gandhi in which South American country? विदेश मंत्री एस जयशंकर ने किस दक्षिण अमेरिकी देश में महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन सी है पैराग्वे। आपको जानना चाहिए जो हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं एस जयशंकर यानी कि सुब्रमण्यम जयशंकर, इन्होंने पैराग्वे में महात्मा गांधी के बस्ट का अनावरण किया है। बस्ट के बारे में आपको जानना चाहिए, बस्ट ऐसी प्रतिमा होती है जिसमें हेड, शोल्डर और चेस्ट, केवल ये तीन चीज़ें होती हैं, इतनी सीमित सीमित रहता है। जैसे आप यहाँ पर देखिए, ये आप गांधी जी का देख रहे हैं, शोल्डर है, चेस्ट है और, और हेड है, इसको बोलते हैं बस्ट, इस तरह की प्रतिमा को। ये वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में पूछा गया क्वेश्चन है, याद रखिएगा। अच्छा, साथ ही इन्होंने इक्वाडोर में ये कैसा डीला इंडिपेंडेंसिया म्यूजियम है, इसको भी विजिट किया। तो ये दो सेंचुरी जो दो दशक पहले इक्वाडोर को जो इंडिपेंडेंस अपनी मिली थी, तो उसका ये एक प्रतीक माना जाता है ये म्यूजियम। साथ ही जयशंकर जी ने पैराग्वे में इंडियन एम्बेसी को भी इनॉग्रेट किया है। आपको बता दें जयशंकर ब्राज़ील भी पहुँचे, ब्राज़ील भी साउथ अमेरिका में है, तो फिलहाल साउथ अफ्रीका में छः दिन के दौरे पर ये गए हुए हैं। वहाँ पर उन्होंने ब्राज़ील को विजिट किया और पैराग्वे को किया है और अर्जेंटीना भी जाएंगे। ये जयशंकर की फर्स्ट एवर ऑफिशियल विजिट है साउथ अमेरिका में। बाकी पैराग्वे के बारे में आपको जानना चाहिए, इसकी कैपिटल असुनसियोन है, यहाँ की करेंसी पैराग्वेन गुरानी है। Which country in August 2022 released postage stamp celebrating 75th anniversary of diplomatic ties with India? अगस्त 2022 में किस देश ने भारत के साथ राजनयिक संबंधों की पिचहत्तरवीं वर्षगांठ मनाते हुए डाक टिकट जारी किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन ए है, ऑप्शन बी है, माफ़ कीजिएगा, इजिप्ट। यहाँ पर बी होगा ये, ऑप्शन बी इजिप्ट।
जानिएगा, इजिप्ट पोस्ट ने भारत और इजिप्ट के बीच 75 वर्ष के डिप्लोमेटिक रिलेशंस पूरे होने पर एक कॉमेमोरेटिव पोस्टेज स्टाम्प रिलीज़ किया है। आपको जानना चाहिए, हमारी जो, हमें जो स्वतंत्रता मिली थी 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के, उसके 3 दिन बाद ही इजिप्ट ने भी भारत को जो है रिकॉग्नाइज कर दिया था, भारत के साथ अपने संबंध स्थापित कर लिए थे। इजिप्ट के बारे में बात करें तो कायरो कैपिटल है, करेंसी है यहाँ की इजिप्शियन पाउंड। यहाँ के प्रेसिडेंट अब्देल फताह अल सीसी हैं। साथ ही आपको महत्वपूर्ण करंट अफेयर ये जानना चाहिए, इस साल नवंबर में Egypt twenty seventh conference of the parties of the U N F C C C यानी कि सी ओ पी ट्वेंटी सेवन इसको होस्ट करने वाला है। पोटेंशियल क्वेश्चन है, एग्जाम में आपके पूछा जाएगा, याद रखिएगा। Who is leading the Indian Air Force contingent in exercise Pitch Black 2022 in Darwin, Australia? Darwin Australia में अभ्यास पिच ब्लैक 2022 में भारतीय वायुसेना दल का नेतृत्व कौन कर रहे हैं? ऑप्शन आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है वाई पी एस नेगी। देखिए, ऑस्ट्रेलिया के डार्विन में एक्सरसाइज पिच ब्लैक 2022 का आयोजन किया जा रहा है। 19 अगस्त 2022 से 8 सितंबर 2022 तक ये चलने वाला है। और यहाँ पर जो भारतीय एयरफोर्स है, जो भारतीय वायुसेना है, इसका दल भी यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया में पहुँच चुका है। आपको जानना चाहिए पिच ब्लैक 2022 के बारे में, या केवल आपको पिच ब्लैक एक्सरसाइज के बारे में जानना चाहिए। एक बायनियल इवेंट है, यानी कि 2 साल में एक बार होता है। मल्टीनेशनल एक्सरसाइज है, कई सारे देश इसमें पार्टिसिपेट करते हैं और रॉयल ऑस्ट्रेलियन एयरफोर्स द्वारा इसको होस्ट किया जाता है। लास्ट एडिशन इसका 2018 में हुआ था, क्योंकि उसके बाद 2020 में होना था, लेकिन वो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के कारण कैंसिल हो गया था। तो अब ये 2022 में हो रहा है क्योंकि बाइनियल इवेंट है। तो इसमें लगभग 100 से ज़्यादा एयरक्राफ्ट और 2500 मिलिट्री पर्सनल यहाँ पर पार्टिसिपेट करने वाले हैं। भारत की अगर हम बात करें तो भारत का जो दल है उसको लीड कर रहे हैं group captain Yashpal Singh Y P S Negi. और यहाँ पर भारत की ओर से सू थर्टी फाइटर और टू सी सेवनटीन एयरक्राफ्ट भी जा रहे हैं। कितने? 4 सू थर्टी फाइटर और टू सी सेवनटीन एयरक्राफ्ट इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। How many medals did the Indian wrestling team win at under twenty world championships? Under twenty विश्व चैंपियनशिप में भारतीय कुश्ती टीम ने कितने पदक जीते हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है 16। जानिएगा, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने भारतीय रेसलिंग टीम को बधाई दी है क्योंकि इन्होंने अंडर 20 जूनियर वर्ल्ड चैंपियनशिप जो कि बेलग्रेड सर्बिया में हुआ है, यहाँ पर 16 मेडल्स जीते हैं। आपको बता दें ये भारत का अब तक का सबसे सफल टूर्नामेंट रहा है यदि हम अंडर 20 जूनियर वर्ल्ड चैंपियनशिप की बात करें तो 7 मेडल ही मेंस ने जीते हैं, 7 मेडल्स वीमेंस फ्री स्टाइल में जीते गए और 2 जीते गए ग्रीको रोमन कैटेगरी में। अगर हम यहाँ पर देखें, 1 गोल्ड जीता है, 4 सिल्वर जीते हैं और 11 ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। अंतिम पंघाल ये फर्स्ट वुमेन रेसलर बनी जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता है जूनियर वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप में। ये हमने MCQ फॉर्मेट में देखा था और ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। यहाँ पर आप देख लीजिएगा एक बार, ऐसे पूछ लेते हैं कि ये खिलाड़ी किससे संबंधित है। ये मैंने लिस्ट दे दी है, वीमेंस फ्री स्टाइल में किसने जीते, मेंस फ्री स्टाइल में किसने जीता और ग्रेको रोमन इसमें किसने जीता है, एक बार आप देख लीजिएगा। आगे बढ़ेंगे। Which bank has tied up with the Venture Catalyst Group Funds to invest in some of its portfolio companies? किस बैंक ने वेंचर कैपिटलिस्ट ग्रुप्स फंड्स की कुछ पोर्टफोलियो कंपनियों में निवेश करने के लिए करार किया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है यस बैंक। तो देखिए यस बैंक ने यहाँ पर वेंचर कैटलिस्ट ग्रुप फंड्स के साथ टाई अप किया है, क्योंकि जो यस बैंक है ये वेंचर कैटलिस्ट ग्रुप फंड्स की कुछ पोर्टफोलियो कंपनीज पे इन्वेस्ट करना चाहता है। वेंचर कैटलिस्ट ग्रुप फंड्स ये स्टार्टअप से संबंधित है, यानी कि स्टार्टअप्स जो होते हैं उनको इनिशियल स्टेज से और उनकी ग्रोथ स्टेज तक उनको मेंटरशिप देता है और उनको फंड की भी सुविधा प्रोवाइड कराता है। बाकी इस बैंक के बारे में आप जानते हैं, सीईओ प्रशांत कुमार है, हेडक्वार्टर्स मुंबई में है, टैगलाइन है experience our expertise. Union Minister of Information and Broadcasting Anurag Thakur launched Azadi Quest, a series of online educational mobile games developed in collaboration with which company? केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने किस कंपनी के सहयोग से विकसित ऑनलाइन शैक्षिक मोबाइल गेम्स की एक श्रृंखला आज़ादी क्वेस्ट लॉन्च की है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है जिंगा इंडिया। तो देखिए Union Minister of Information and Broadcasting Anurag Thakur, इन्होंने आज़ादी क्वेस्ट नाम के ऑनलाइन एजुकेशनल मोबाइल गेम्स की एक सीरीज़ को लॉन्च किया है और किसके द्वारा इसको डेवलप किया गया है? जिंगा इंडिया इसके द्वारा। आई होप इसको जिंगा ही बोलते होंगे या जाइंगा जो भी है। अच्छा, अगर हम बात करें इस ऑनलाइन गेमिंग कंपनी जाइंगा इंडिया की, तो इसकी स्थापना 2010 में बेंगलुरु में हुई थी और कई सारे पॉपुलर गेम्स ये डेवलप कर चुकी है। Women's Equality Day is celebrated in the United States on which day every year? संयुक्त राज्य अमेरिका में महिला समानता दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है, अगस्त 26। तो देखिए women's equality day United States में 26 अगस्त को मनाया जाता है, क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स का जो कॉन्स्टिट्यूशन है इसमें 1920 में नाइनटीन्थ अमेंडमेंट किया गया था, जिसमें जो भी यूनाइटेड स्टेट्स के जो स्टेट्स हैं और फेडरल गवर्नमेंट है उनको प्रतिबंधित किया गया कि आप सेक्स के बेसिस पर किसी भी सिटीजन को वोटिंग राइट से डिनाई नहीं करेंगे।
बाकी आपको जानना चाहिए सबसे पहली बार 1971 में इस डे को सेलिब्रेट किया गया था। Who has become the first human being to get a place at SFO Aviation Museum? SFO Aviation Museum में जगह पाने वाली एकमात्र इंसान कौन बनी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है जोया अग्रवाल। देखिए first Indian female pilot to fly above the North Pole, जो नॉर्थ पोल है उसके ऊपर से फ्लाई करने वाली, उसके ऊपर से जो है विमान ले जाने वाली, इस तरह से आप कह सकते हैं, ये फर्स्ट इंडियन फीमेल है या फिर उड़ान भरने वाली, सही शब्द करेगा उड़ान भरने वाली फर्स्ट इंडियन फीमेल पायलट, इनका नाम है कैप्टन जोया अग्रवाल। तो ये पहली इंसान बन गई हैं जिन्हें San Francisco Louis Antwerpen Aviation Museum यानी कि S F O museum, S F O aviation museum, इसमें जगह मिली है। अगर हम इनकी अचीवमेंट की बात करें कि किस अचीवमेंट को यहाँ पर सराहा गया है, किस अचीवमेंट की वजह से इनको इस म्यूज़ियम में जगह दी गई है, तो आपको जानना चाहिए कि इन्होंने सैन फ्रांसिस्को से बेंगलुरु तक की 16,000 किलोमीटर की दूरी को पूरा किया था। मतलब जो भी एयर इंडिया का जो पूरा फीमेल क्रू था उसको ये लीड कर रही थी। और सैन फ्रांसिस्को से बेंगलुरु तक की जो इनकी दूरी थी वो इन्होंने नॉर्थ पोल को कवर करते हुए पूरी की थी। आपको बता दें ये सीनियर एयर इंडिया पायलट हैं बोइंग 777 एयरक्राफ्ट में। India's first observatory to monitor space activity to come up in which state? अंतरिक्ष गतिविधि की निगरानी करने वाली भारत की पहली वेधशाला किस राज्य में स्थापित होगी? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है उत्तराखंड। जानेगा इंडिया की first commercial space situational awareness observatory, ये उत्तराखंड के गढ़वाल रीजन में सेटअप की जाएगी दिगांतरा के द्वारा। ये एक स्पेस सेक्टर स्टार्टअप है। तो ये जो ऑब्जर्वेटरी है ये 10 सेंटीमीटर तक के जो स्मॉल ऑब्जेक्ट होते हैं जो कि अर्थ को ऑर्बिट कर रहे हैं, है ना, अर्थ की कक्षा में है, तो उनको भी ट्रैक कर पाएगी। आपको जानना चाहिए ऑब्जर्वेटरी भारत को हेल्प करेगी कि स्पेस से संबंधित कोई एक्टिविटी है, कोई भी एक्टिविटी है तो उस पर जो है अपनी नज़र रख सके, चाहे वो स्पेस डेब्री हो या फिर मिलिट्री सैटेलाइट्स हो जो कि इस रीजन में होवर ओवर कर रहा हो। ठीक है। अच्छा, यहाँ पर लिखा है स्पेस डेब्री, इसको डेब्री पढ़ते हैं, डेब्रिस नहीं डेब्री, डेब्रिस नहीं debris. Which team clinched the overall trophy by winning 65 medals in the first UP Central Zone Taekwondo Championship? पहली UP Central Zone Taekwondo Championship में पैंसठ पदक जीतकर किस टीम ने ओवरऑल ट्रॉफी जीती है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है लखनऊ।
आपको जानना चाहिए पहली Uttar Pradesh central zone taekwondo championship ये लखनऊ में हुई है और लखनऊ ही इसमें ओवरऑल विजेता बना है। लखनऊ ने पैंसठ मेडल यहाँ पर जीते हैं, जिनमें कि 20 गोल्ड हैं, 10 सिल्वर है और 35 ब्रॉन्ज मेडल्स हैं। दूसरे स्थान पर बरेली रहा, तीसरे पर रहा Sitapur. Former Vice President M Venkaiah Naidu released a book titled New India. The book is a compilation of selected articles of which former Union Minister. पूर्व उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने न्यू इंडिया नामक पुस्तक का विमोचन किया है। यह पुस्तक किस पूर्व केंद्रीय मंत्री के चुनिंदा लेखों का संकलन है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है अरुण जेटली। आपको जानना चाहिए जो हमारे फॉर्मर वाइस प्रेसिडेंट है एम वेंकैया नायडू, इन्होंने एक न्यू इंडिया नाम की बुक को रिलीज़ किया है। इस बुक में जो हमारे फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर रहे हैं और पद्म विभूषण अरुण जेटली, इनके कुछ आर्टिकल्स का कंपाइलेशन है। तो इनकी डेथ एनिवर्सरी पर इस बुक को रिलीज किया गया है न्यू दिल्ली में। Which company has been conferred with the Asia's Best Employer Brand Award 2022 at the 13th edition of Asia's Best Employer Brand Awards 2022 held in Singapore? Singapore में आयोजित एशिया के सर्वश्रेष्ठ नियोक्ता ब्रांड पुरस्कार 2022 के तेरहवें संस्करण में किस कंपनी को एशिया के सर्वश्रेष्ठ नियोक्ता ब्रांड पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है एनटीपीसी। तो देखिए ये Asia's best employer brands award 2022 ये सिंगापुर में हुआ है, इसका थर्टींथ एडिशन हुआ है और उसमें एनटीपीसी लिमिटेड जो कि भारत की largest integrated energy producer company है, इसको एशिया का एशिया का बेस्ट एम्प्लॉयर ब्रांड अवार्ड 2022 दिया गया है। एनटीपीसी के बारे में आप जानते ही हैं कि chairman and managing director Gurdeep Singh हैं, हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है। NBCC has recently signed an agreement with which central ministry to redevelop a housing complex in central Delhi worth rupees 175 crore. NBCC ने हाल ही में किस केंद्रीय मंत्रालय के साथ मध्य दिल्ली में 175 करोड़ रुपए के आवास परिसर का पुनर्विकास करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स। तो देखिए मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के कुछ हाउसिंग कॉम्प्लेक्स है सेंट्रल दिल्ली में, तो उनको रीडेवलप करने के लिए जो एनबीसीसी लिमिटेड है इसने एग्रीमेंट साइन किया है एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री के साथ। 175 करोड़ रुपए का ये एग्रीमेंट रहेगा। तो इस एमओयू के तहत जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के जो हाउसिंग कॉम्प्लेक्स हैं कस्तूरबा गांधी मार्ग न्यू दिल्ली में, इसको रीडेवलप किया जाएगा। बाकी आपको जानना चाहिए एनबीसीसी इसका हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में ही है और MD and CEO P K Gupta है।
Eleventh national seed congress inaugurated in which city? ग्यारहवीं राष्ट्रीय बीज कांग्रेस का उद्घाटन किस शहर में हुआ है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन बी है ग्वालियर। तो देखिए union minister of agriculture and farmers welfare Narendra Singh Tomar, इन्होंने ग्वालियर मध्य प्रदेश में इलेवेंथ नेशनल सीड कांग्रेस 2022 को इनोग्रेट किया है। ये जो कांग्रेस है इसको ऑर्गेनाइज किया गया राजमाता विजय राजे सिंधिया एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के द्वारा। Hindustan Petroleum has announced a cow dung to compressed biogas project in which state? Hindustan Petroleum ने किस राज्य में गोबर से कंप्रेस्ड बायोगैस परियोजना की घोषणा की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी है राजस्थान। तो ग्रीन एनर्जी मिक्स की तरफ कदम बढ़ाते हुए यहाँ पर हिंदुस्तान पेट्रोलियम ने अनाउंस किया है राजस्थान के संचौर में cow dung to compressed biogas project का। आपको बता दें ये इस तरह का पहला प्रोजेक्ट है under its waste to energy portfolio, जिसमें कि 100 tons of cow dung per day को यूटिलाइज किया जाएगा to produce biogas. Which bank has launched its pre-qualified credit card with a host of features including insurance coverage? किस बैंक ने बीमा कवरेज सहित कई सुविधाओं के साथ अपना pre qualified credit card launch किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन डी है पंजाब नेशनल बैंक। तो देखिए पंजाब नेशनल बैंक ने प्री क्वालिफाइड क्रेडिट कार्ड अपना लॉन्च किया है। कई सारे इसमें फीचर्स हैं जिनमें कि इंश्योरेंस कवरेज भी शामिल है। तो फिक्स्ड डिपॉजिट के अगेंस्ट यहाँ पर ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी भी प्रोवाइड कराएगा अपने पीएनबी वन प्लेटफॉर्म पर। बाकी आपको जानना चाहिए कि जो pre qualified credit card facility है ये सैलरी अकाउंट कस्टमर्स के लिए अवेलेबल रहेगी। पीएनबी की बात करें अगर हम तो MD and CEO Atul Kumar Goyal हैं, हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है। टैगलाइन है the name you can bank upon. Prime Minister Narendra Modi inaugurated the Homi Bhabha Cancer Hospital and Research Centre in which district of Punjab? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पंजाब के किस जिले में होमी भाभा कैंसर अस्पताल और अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन ए है मोहाली। तो आपको जानना चाहिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने पंजाब के मोहाली डिस्ट्रिक्ट में Homi Bhabha cancer hospital and research centre इसे राष्ट्र को समर्पित किया है। हाल ही हमने ये भी देखा कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने हरियाणा के फरीदाबाद में 6000 करोड़ रुपए की लागत से बना हुआ अमृता हॉस्पिटल भी इनॉग्रेट किया है। How many cities across India have declared themselves as Safai Mitra Surakshit Shahar? Bharat भर में कितने शहरों ने खुद को सफाई मित्र सुरक्षित शहर घोषित किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन डी है 500।
तो देखिए, गवर्नमेंट ने कहा है कि 500 सिटीज़ यानी कि 500 शहरों ने अपने आप को सफाई मित्र सुरक्षित शहर घोषित किया है और जितने भी भारतीय शहर हैं हमारे देश में वो सभी 2022, अ, मार्च 2024 तक अपने आप को सफाई मित्र सुरक्षित घोषित कर देंगे, ऐसा गवर्नमेंट का मानना है। तो देखिए, जो ये सिटीज़ हैं, सफाई मित्र सुरक्षित शहर का मतलब ये सिटीज़ जो हैं ये सेफ वर्किंग कंडीशन प्रोवाइड करा रही हैं सफाई मित्र को। आपको जानना चाहिए Union Ministry of Housing and Urban Affairs ने सफाई मित्र सुरक्षा चैलेंज इसको लॉन्च किया था 19 नवंबर 2020 को वर्ल्ड टॉयलेट डे के ओकेजन पर। 243 सिटीज़ में इसको लॉन्च किया गया था और इसका ऑब्जेक्टिव ये रहा कि जो सीवर, अ, जो होते हैं उनको क्लीन करते हैं, जो सेप्टिक टैंक को जो क्लीन करते हैं, इस तरह की जो प्रैक्टिसेस हैं इनको एलिमिनेट किया जाए। 19 नवंबर 2020 से इसे इम्प्लीमेंट किया गया अगस्त 2021 तक इस कैंपेन को। बाकी आपको ये भी जानना चाहिए कि इसी चीज़ को आगे बढ़ाते हुए जो ये वर्कर्स हैं इनकी सेफ्टी को, अ, जो है और मजबूत करते हुए Ministry of Housing and Urban Affairs and Ministry of Social Justice and Empowerment इन्होंने भी हाथ मिलाकर हाथ मिलाया, यानी कि इन्होंने पार्टनरशिप की है और नमस्ते स्कीम लॉन्च किया। नमस्ते यानी कि National Action for Mechanised Sanitation Ecosystem, इस स्कीम को लॉन्च किया है। Internaut Day is celebrated on which day? Internaut दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है अगस्त 23। तो ये करंट अफेयर रह गया था पहले का, तो इसलिए मैंने आज कवर कर दिया है अगस्त 23। जानना चाहिए आपको इंटरनॉट डे ये हर साल 23 अगस्त को सेलिब्रेट किया जाता है। क्यों सेलिब्रेट किया जाता है? To mark the invention of the world wide web. तो वर्ल्ड वाइड वेब की जो इन्वेंशन हुई उसकी याद में अगस्त 23 को इंटरनॉट डे सेलिब्रेट किया जाता है। इंटरनॉट का मतलब क्या होता है? ऐसा पर्सन जो कि इंटरनेट को कैसे यूज़ करना है, इसका क्या इतिहास रहा है, उसकी पूरी जानकारी रखता हो, ऐसे व्यक्ति को बोलते हैं इंटरनॉट। आपको जानना चाहिए अगस्त 23 ही क्यों? अगस्त 23 ही वह दिन था जब वर्ल्ड वाइड वेब को पब्लिक के लिए ओपन कर दिया गया था 1991 में। किसके द्वारा? डब्ल्यू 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 के इन्वेंटर टिम बर्नर्स ली के द्वारा। साथ ही आपको जानना चाहिए कि बर-, टिम बर्नर्स ली ये इंग्लिश कंप्यूटर साइंटिस्ट हैं, इन्होंने वर्ल्ड वाइड वेब को 1989 में इन्वेंट किया था। The twentieth edition of Bio Asia will be hosted by which state? Bio Asia के 20वें संस्करण की मेजबानी किस राज्य के द्वारा की जाएगी? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है तेलंगाना।
तो देखिए बायो एशिया के 20वें एडिशन की मेज़बानी तेलंगाना गवर्नमेंट द्वारा की जाएगी और किस शहर में होगा ये? तेलंगाना के हैदराबाद में। कब से कब तक होगा? 24 से 26 फरवरी 2023 को। तो एक life sciences and health tech event होता है बायो एशिया, काफ़ी बड़ा इवेंट होता है और इसका थीम रहेगा advancing for one, shaping the next generation of humanised health care. तो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये भी। प्रीवियस Assignment Questions के आंसर देखेंगे। Who won the Miss Elite World title in Egypt? Deep Supreme. Shahid Beheshti port is located in which country? Iran. Defense Minister Rajnath Singh attended the SCO Defense Ministers meeting in which city? Answer is Tashkent, Uzbekistan. Which state government has started Mokshdham scheme for the rejuvenation of the crematoriums in the state? Answer is Himachal Pradesh. ये मैंने लेटेस्ट आपसे पूछा था, हिमाचल प्रदेश है। बाकी बिहार ने भी इस तरह का अपना बजट में बोला था कि मोक्षधाम स्कीम हम लागू करेंगे। Which party's Bharat Jodo Yatra would begin on 7 September from Kanyakumari and traverse 3500 kilometers through 12 states to end in Kashmir over 4 months later? Answer is Indian National Congress. A new infection dubbed tomato flu or tomato fever has been detected in India, mostly among children younger than 5, according to a report in the Lancet Respiratory Journal. This is caused by which virus? तो वायरस का नाम है कोक्सैकी वायरस ए सिक्सटीन और आप में से कई ऑप्शन ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए। आज के Assignment Questions देख लेते हैं। Where is the Masroor monolithic rock cut temple located? What is read along? आपको बताना है रीड अलोंग क्या है। August 15, 2022 marked which birth anniversary of Sri Aurobindo? Former President of India Ramnath Kovind had addressed the Dharmachakra Day 2022 celebration at which place in Uttar Pradesh? तो जब ये प्रेसिडेंट थे रामनाथ कोविंद, तब इन्होंने एक धम्मचक्र धम्मचक्र इस इस डे को इस डे के सेलिब्रेशन को एड्रेस किया था किस जगह पर उत्तर प्रदेश, ये आपको बताना है। Karnataka Chief Minister Basavaraj Bommai has announced that Kannada film actor who died last year will be conferred with the Karnataka Ratna Award posthumously. तो आपको यहाँ पर कन्नड़ फिल्म स्टार की स्टार का नाम बताना है जिनका लास्ट ईयर निधन हो गया था, उनको कर्नाटक रत्न अवार्ड दिया जाएगा। The monsoon session 2022 of the parliament, which commenced on the 18th of July 2022, was adjourned sine die 8th of August 2022. The session provided 16 sittings spread over a period of 22 days. Total number of bills passed by both houses of parliament during the session is. तो कितने बिल पास हुए इस बार मानसून सेशन में, ये आपको बताना है। साथ ही इसमें ये याद रखिएगा ये मानसून सेशन कब से कब तक चला है, 18 जुलाई से 8 अगस्त तक।
पूछ लेते हैं इस तरह क्वेश्चन भी। तो कोशिश कीजिएगा कि आप इन छः के छः के छः क्वेश्चंस का आंसर हमें कमेंट बॉक्स में जरूर प्रोवाइड कराएं। साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट्स के साथ हमारे करंट अफेयर्स को शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.